गुड मॉर्निंग, नमस्कार, जय हिंद। मैं मनदीप राय आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। उम्मीद करता हूं आप सब एकदम अच्छे होंगे, खुश होंगे, मस्त होंगे। और थोड़ा सा हमने ब्रेक लिया था, आज फिर आपके सामने आ गए हैं और शानदार तरीके से पढ़ाई करेंगे। और आपको पता है कि रेलवे में अच्छी खासी वैकेंसी निकली है। बड़ा ये सौभाग्य की बात होती है समय समय पे जब ऐसी वैकेंसीज आती हैं तो आ, हर एस्पायरेंट के लिए जो कि इंतजार करता है कि कब आए, तो वो घड़ी आ गई है जब वैकेंसी आई है। अब हम उसके लिए अच्छे से तैयारी करेंगे, बढ़िया से तैयारी करेंगे। तो क्या तैयार हो आप लोग? जल्दी से बताओ, जल्दी से जितने लोग हमारे साथ जुड़ गए हैं सेशन को बेटा मैक्सिमम शेयर कर दो ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग हमारे साथ जुड़ सकें। आज पहली क्लास है, यहां पर थोड़ा सा हमने ब्रेक लिया था और वो कहते हैं ना कि शेर भी छलांग लगाने से पहले थोड़ा दो कदम पीछे जाता है, तो हमने थोड़ा सा ब्रेक लिया था। अब शानदार तरीके से पढ़ाई करेंगे, तो जल्दी से सेशन को शेयर कर दो। और रेलवे में इस बार अपनी एक जॉब, अपनी एक सीट बेटा ना वो पक्की है, वो कहीं नहीं जाने वाली। बस एकदम निरंतर पढ़ाई करते रहना, रुकना नहीं है हमें। जल्दी से शेयर कर दो। बिल्कुल बिल्कुल ललित, राधे राधे बेटा। और भदौरिया जी जय श्री राम। जल्दी से आ जाओ सभी लोग, हम आप ही लोगों का इंतजार कर रहे हैं कि आ जाओ, तो जल्दी से हम सेशन को शेयर करें और आप लोग शेयर करो तो हम स्टार्ट करें, शुरू करें। तो क्या तैयार हो आप लोग? जल्दी बताओ। नीलम जी राधे राधे, सभी लोगों को राधे राधे, नमस्कार। चलो तो आज आपको जैसा कि दिख ही रहा होगा कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं बेटा क्लॉक, घड़ी। बड़ा ही शानदार टॉपिक होता है और अगर हम पिछले कुछ एग्जाम से देखें तो इसका एक अलग महत्व भी हमें नजर आता है। आपने देखा भी होगा, क्या आवाज क्लियर है एकदम? जल्दी से बताओ, ऑडियो वीडियो सब क्लियर है? जल्दी से फटाफट बोलो बेटा, ऑडियो वीडियो सब क्लियर है? आदित्य जय श्री राम, जल्दी से बता दो, एक बार कमेंट करके बता दो बेटा, ऑडियो वीडियो सब क्लियर है ना? चलो तो चलिए अब ज्यादा समय न गवाते हुए हम बढ़ते हैं अपने कुछ कॉन्सेप्ट को देख लेते हैं, जान लेते हैं और समझ लेते हैं कि किन टाइप के प्रश्न आते हैं, कैसे कैसे प्रश्न आते हैं। तो अगर हम क्लॉक की बात करें, घड़ी टॉपिक की बात करें, तो आपने एसएससी के जो पिछले एग्जाम, चाहे सीएचएसएल हुआ था, एमटीएस हुआ था, चाहे सीजीएल हुआ था, तीन से चार नंबर के क्वेश्चन आ रहे थे क्लॉक से भी, तो हम इसको अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। अच्छा, इसमें कितने तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं? अगर मैं टाइप की बात करूं, अगर बेटा मैं यहां पर टाइप की बात करूं तो कितने टाइप के प्रश्न होते हैं? तो पहला टाइप आता है जो बहुत ही आसान होता है, आपने देखा भी होगा, जिसमें होता है समय बताकर, समय बताकर कोण ज्ञात करना, ये फर्स्ट टाइप वाला होता है। ये हमारा फर्स्ट टाइप होता है, समय बताकर कोण ज्ञात करना। अगर हम इंग्लिश में लिखें बाय टेलिंग टाइम, ये फर्स्ट टाइप वाला होता है। अगर हम सेकंड टाइप वाले की बात करें, गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून बेटा, अगर हम सेकंड टाइप की बात करें तो यही उल्टा हो जाता है। इसमें क्या होता है, कोण बताकर, कोण बताकर समय ज्ञात करना, कोण बताकर समय ज्ञात करना, ये सेकंड टाइप वाला हुआ। अभी तीन टाइप के हैं। अच्छा, अगर इन पांच टाइप को, जिन पांच टाइप पे मैं अभी आपको बताने जा रहा हूं, अगर इस पांच टाइप पे आप अपनी कमांड कर लेते हो तो आप किसी भी एग्जाम में चले जाओ, आपका क्लॉक से तो प्रश्न नहीं फंस सकता बेटा। यानी कि अगर दो से तीन नंबर आता है तो सोचो कि आज जितना कंपटीशन है दो से तीन नंबर का कितना ज्यादा महत्व है। दो टाइप हो गया। अगर हम आगे बात करें, अगर हम थर्ड टाइप की बात करें तो त्रुटि आधारित, सबसे ज्यादा परेशान एस्पायरेंट को अगर कोई करता है तो यही करता है, एरर बेस्ड। जब घड़ियां स्लो होती हैं, फास्ट होती हैं, रुक जाती हैं, बंद हो जाती हैं, इस प्रकार के प्रश्न आते हैं उसमें। फोर्थ होता है बेटा इसमें दर्पण जल प्रतिबिंब, दर्पण जल प्रतिबिंब, mirror water image, mirror water image. और लास्ट, इसका कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता, कोई फार्मूला नहीं होता, कोई ट्रिक नहीं होता। आईक्यू का मतलब कि आपके वो दिमाग है ना, उसका जांच करेगा, परीक्षण करेगा कि आपके पास कितना आईक्यू आपका कैसा है। जैसे लोग कहते हैं ना यार एकदम कॉमन सेंस नहीं है। अच्छा, कहने में बड़ा आसान होता है कि एकदम कॉमन सेंस यूज नहीं कर सकते, कॉमन सेंस नहीं है, लेकिन कॉमन सेंस यूज करना बेटा इतना कॉमन नहीं होता है। वो मतलब मौके पर धोखा दे जाती है, वो समझ नहीं आता कि आगे करें क्या, तो बस कहने की बात होती है। तो ये आसान भी कह सकते हैं अगर तुरंत आपके दिमाग में अच्छा ये हो सकता है, जैसे नहीं होता कि वो घड़ी आ, इतने लेट आई, सॉरी वो गाड़ी इतने लेट आई, अगर वो इतने पहले आती तो वह उतना लेट हो जाता। इस प्रकार के प्रश्न आते हैं, आप लोगों ने देखा भी होगा। और हम इस पांचों टाइप के प्रश्न को धीरे धीरे बड़े प्यार से सौम्य तरीके से पढ़ते चलेंगे, जिससे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। नमस्ते नमस्ते वीरेंद्र जी, नमस्ते सभी लोगों को मेरी तरफ से ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद। तो चलिए अब हम ज्यादा समय न लेते हुए बढ़ते हैं अपने पहले टाइप के प्रश्न की तरफ जो ये हमारा है। अच्छा, पहले टाइप के प्रश्न को बताने के लिए जो मैं आपको कॉन्सेप्ट बताऊंगा, जो मैं आपको कॉन्सेप्ट बताऊंगा उसमें आपकी लगभग 80% क्लॉक टॉपिक जो बेटा वो कवर हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं रहेगी। तो चलिए सबसे पहले एक सुंदर सा प्यारा सा घड़ी बनाते हैं। यहां पे लिख लीजिए बेटा टाइप वन, यहां पे लिख लीजिए टाइप वन। जैसे मैं आपके सामने एक घड़ी ऐसे बनाता हूं, एक घड़ी हमने ऐसे बना दिया। अब यहां पे हमने लिखा बारह, यहां पे लिखा छह, यहां पे लिखा बेटा तीन, यहां पे लिखा नौ, ये हो गया दस, ये हो गया ग्यारह, ये हो गया एक, ये हो गया दो, ये चार, ये पांच, ये सात और ये आठ। अब एक चीज समझो, दुनिया की कोई भी चीज अगर मान लो कि वो एक सर्कल में घूम रही है, रोटेट कर रही है, तो अगर जहां से घूमना वो शुरू करती है, घूम करके अगर वहीं आ जाती है तो एक सर्कल बनाती है, एक सर्कुलर वे को वो कंप्लीट करती है। और आपको पता है कि घड़ी की सुइयां भी ऐसे ही चलती हैं, जो जहां से चलना शुरू करती है चल करके यहाँ आ जाती है, यानी यह एक सर्कल होता है। नंबर जो लिखे होते हैं उसका फ्रेम बेटा चाहे वो वृत्ताकार हो, वर्गाकार हो, आयताकार हो, बत्तख के आकार का हो, दिल के आकार का हो, लेकिन जो अंदर वाला हिस्सा होता है ना वो एक सर्कुलर वे में होता है, एक वृत्ताकार पथ में होता है, जो नंबर्स होते हैं एक से लेकर बारह तक। यानी हम यह कह सकते हैं पूरा एरिया 360 का है, यह पूरा एरिया बेटा 360 डिग्री का है। अब सोचो अगर पूरा हिस्सा इसका 360 का है तो 360 को यहां पर 12 हिस्सों में डिवाइड किया गया है। तो अगर 360 को 12 हिस्सों में डिवाइड करोगे तो आपको करना क्या है, 360 अपॉन ट्वेल्व कितना आ जाएगा, 30। यानी हम कह सकते हैं कि प्रत्येक नंबर्स के बीच में 30 डिग्री का डिफरेंस होता है। 12 से 1 के बीच में, 1 से 2 के बीच में, 2 से 3, 3 से 4, 4 से 5, 5 से 6, 6 से 7, 7 से 8, 8 से 9, 9 से 10, 10 से 11, 11 से 12, सबके बीच में 30 डिग्री का डिफरेंस होता है। यहां तक क्लियर हुआ? जल्दी से मैं कमेंट देख रहा हूं बेटा, अगर किसी को दिक्कत हो तो जल्दी से कमेंट करके बता दे, जल्दी से, मैं कमेंट ही देख रहा हूं आप लोगों के। आ, बोर्ड साफ नहीं दिख रहा, थोड़ा सा आप रेजुलेशन बढ़ा लीजिए नीलम जी, क्योंकि आ, मैं देख पा रहा हूं जहां तक तो क्लियर दिख रहा है।
रेजुलेशन थोड़ा बढ़ा लीजिए, हाँ क्लियर दिख रहा है, कोई इशू नहीं है। तो चलिए अब यहां पर देखो ये 30 डिग्री का, अच्छा मान लो कोई घड़ी है उसमें 12 बज रहे हैं, कोई घड़ी है उसमें 12 बज रहे हैं। अब मिनट वाली सुई बेटा यहां से चलना ऐसे शुरू करती है, यहां पे ऐसे चलना शुरू करती है और चल करके अगर यहां आ जाए, चल करके यहां आ जाए, तो आप तो समझते हो कि आ, मुझे लगता है घड़ी सभी लोग देख लेते होंगे, मिनट वाली सुई जहां से चलना शुरू करती है और चलकर अगर वहीं आ जाए तो वह एक घंटे का ड्यूरेशन होता है, यानी कि 60 मिनट का ड्यूरेशन होता है। कितने का ड्यूरेशन होता है बेटा? 60 मिनट का। अब देखो मिनट में अगर हम बात करें तो 60 मिनट तो हुआ, लेकिन अगर हम डिग्री की बात करें तो अभी मैंने आपको बताया कि कोई भी चीज, दुनिया की कोई भी चीज जहां से घूमना शुरू करती है और अगर घूम करके वहीं आ जाए तो वह 360 डिग्री चलती है। तो मिनट में बात किए तो बेटा हुआ 60 मिनट और डिग्री में बात करें तो हुआ 360 डिग्री। अब 60 मिनट में अगर 360 डिग्री चलती है तो एक मिनट में कितना चलेगी? 360 अपॉन 60 इक्वल टू अगर हम निकालें तो 1 मिनट इक्वल टू 6 डिग्री। मतलब आप यह समझो सीधा सीधा कि मिनट की सुई एक मिनट में 6 डिग्री चलती है। यहां पे लिख लेना आप minute hand, minute hand, minute की सुई एक मिनट में 6 डिग्री चलती है। Good afternoon, good afternoon. अब देखो, अच्छा सोचो 12 बज रहे थे, मिनट वाली सुई यहां से चलना शुरू की और चल करके बेटा यहां आ गई, तो एक घंटे हो गए। तो क्या एक घंटे बाद घंटे की सुई 12 पे रहेगी? नहीं ना, एक घंटे बाद तो 12 बज रहा था तो एक बज जाएगा ना, यानी कि घंटे वाली सुई जो है वो यहां आ जाएगी। अच्छा मिनट वाली सुई अगर हम बात करें तो 12 से चलना शुरू की थी और चल करके 12 पर आ गई, तो यह चली कितना? 60 मिनट। जब मिनट वाली सुई 60 मिनट चली है तो घंटे वाली सुई कितने डिग्री आगे आई है? मात्र 30 डिग्री। भाई प्रत्येक नंबर्स के बीच में 30 डिग्री का ही तो डिफरेंस है। तो जब ये 60 मिनट चली है तो घंटे वाली सुई मात्र 30 डिग्री आगे आई है, 30 डिग्री। अब 60 मिनट में चलती है 30 डिग्री, तो एक मिनट में कितना चलेगी? 30 बटा के 60। अगर आप इसको और सॉल्व करोगे तो हो जाएगा एक बटा के दो। तो हम यहां पे लिख लेते हैं 1 minute equal to one upon two degree. ये बेटा घंटे की सुई है, ये जो है वो घंटे की सुई है, यानी घंटे की सुई एक मिनट में हाफ डिग्री चलती है। I hope आप सभी को ये अच्छे से क्लियर हुआ होगा, किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी।
क्लियर हुआ? जल्दी से कमेंट करके बताओ यहां तक किसी को दिक्कत, जल्दी से बताओ, जल्दी से फटाफट कमेंट करके बताओ बेटा, किसी को कोई दिक्कत यहां तक? क्लियर। चलो अब देखो ये रहा आपके सामने पहला प्रश्न, और देखो समय दिया है आपको डिग्री निकालना है, तो इसके लिए एक फार्मूला होता है, इसके लिए एक फार्मूला होता है, और फार्मूला होता क्या है, R into thirty, R into thirty difference minute into eleven upon two, ये फार्मूला होता है। तो अब मैं आपके सामने काम करता हूं बेटा, यहां पे ये टाइमर लगाता हूं और जल्दी से इसका आंसर दीजिए, जल्दी से फटाफट इसका आंसर दीजिए। भदौरिया जी ने सबसे पहले आंसर दिया है हंड्रेड डिग्री, भदौरिया जी ने सबसे पहले आंसर दिया है हंड्रेड डिग्री। केवल भदौरिया जी ही आंसर देंगे, बाकी लोग क्या कर रहे हो? हम्म, पाप लगेगा तुम लोगों को, जल्दी से आंसर दो। प्रकाश का भी आंसर आ गया हंड्रेड डिग्री। अच्छा, समय हमने आपको ज्यादा दे दिया। अब देखो एक चीज, फार्मूला क्या था, आर इंटू थर्टी, चार चालीस है, तो आर की जगह बेटा लिखो फोर, फोर इंटू थर्टी, और ये माइनस नहीं डिफरेंस होता है। माइनस और डिफरेंस में अंतर ये होता है कि जैसे मान लो कि माइनस का सिम अगर रहता है तो बड़े में से ही छोटा घटता है, अगर छोटे में से घटाओगे तो माइनस में चला जाता है। लेकिन डिफरेंस का मतलब होता है कोई किसी में से भी घट जाएगा, वो आपको अंतर बताना होता है उन नंबर्स का जिनके बीच में डिफरेंस का सिंबल होता है। तो देखो मिनट की जगह क्या लिखना है बेटा, हमें फोर्टी लिखना है। लिखो forty into eleven upon two, two से डिवाइड करो क्या हो जाएगा ट्वेंटी, ये हो गया वन ट्वेंटी डिफरेंस टू ट्वेंटी, आ गया हंड्रेड डिग्री। ये है फार्मूला, आपको तो बुक्स में हर जगह मिल जाएगा। और कई बार ऐसा होता है ना कि आप फार्मूले पर रखते हो तो कुछ ऐसे टाइमिंग दे देंगे जो कि मतलब पॉइंट में चले जाते हैं, तो आपको थोड़ी सी परेशान नहीं दे सकता है, परेशान कर सकता है। तो हमें करना क्या होगा, मैं इसको कई तरीके बताता हूँ। देखो हमने यहाँ पे बनाया बेटा एक घड़ी, पहले ही अंडे की तरह बन गई। चलो हमने यहाँ पर बेटा एक घड़ी ऐसे बनाया, ये तो कुछ ज़्यादा सही बना नहीं लेकिन फिर भी चलो ठीक है।
ये घड़ी बन गई। अच्छा चार चालीस, टाइम क्या है बेटा? फोर फोर्टी। अच्छा चालीस कब हम बोलते हैं? मिनट वाली सुई किस नंबर पे होती है तो हम चालीस कहते हैं? मिनट वाली सुई जब आठ पर होती है तभी हम चालीस कहते हैं। यानी ये तो कंफर्म है, ये हमारा कंफर्म है कि मिनट वाली सुई आठ पर होगी। क्योंकि चार ही हमारा बेस है, चार ही बेस है ना, क्योंकि चार बज के चालीस मिनट हो रहे हैं तो चार हमारा बेस है। तो हम मान लेते हैं, मान लेते हैं कि घंटे वाली सुई जो है वो चार पे है, हालांकि होगी नहीं, मान लेते हैं। अच्छा अगर घड़ियों की पोजीशन यह होती, सुइयों की पोजीशन यह होती, तो इनके बीच में कितने डिग्री का एंगल बनता? आप खुद सोचो, तीस ये, क्योंकि प्रत्येक नंबर के बीच में तीस डिग्री का ही तो डिफरेंस होता है। तीस ये, तीस ये, तीस तीस साठ, तीस ये, तीस नब्बे और तीस ये, कितना हुआ? एक सौ बीस डिग्री, एक सौ बीस डिग्री हुआ। लेकिन हम सबको पता है कि घंटे वाली यहां नहीं रहेगी। अभी हमने पीछे एक चीज देखा था कि जब मिनट वाली सुई एक मिनट चलती है तो घंटे वाली आधा डिग्री चलती है। जब मिनट वाली सुई एक मिनट चलती है तो घंटे वाली जो है बेटा वो आधा डिग्री चलती है। यहां तो मिनट वाली चालीस मिनट चली है ना, तो चालीस का आधा कितना होगा? बीस। यानी कि घंटे वाली जो है वो बीस डिग्री आगे आएगी। जब बीस डिग्री आगे आएगी तो इसका तो स्थान फिक्स है कि यहीं रहेगी, तो इसी एक सौ बीस में से ही तो बीस डिग्री कम होगा, तो एक सौ बीस में से बीस डिग्री आप घटा दो, कितना आ गया? सौ डिग्री। तो इसका आंसर होगा हंड्रेड डिग्री। चार बजकर चालीस मिनट पर घड़ी की सुइयों के बीच में सौ डिग्री का कोण बनेगा। चलो अब देखो एक चीज, समय क्या हो रहा है बेटा? बिल्कुल इसको मैं आप लोगों को दावे के साथ कर रहा हूं, आपको ओरली करना सिखाऊंगा, बिना कॉपी पेन के करना सिखाऊंगा। चार चालीस हो रहा है, अगर हम इसका रेशियो निकालें तो देखो चार एक कम चार, चार दहा में चालीस, इसका रेशियो कितने का आ रहा है? एक दस का। जब भी आपको घड़ी की सुइयों के बीच में एक दस का रेशियो मिलता है, आपको करना क्या है? आपको मिनट में ढाई से गुणा, ढाई मतलब पांच बटा दो, पांच बटा दो से गुणा करना है। मिनट में ढाई से गुणा करना है, यानी कि पांच बटा दो से गुणा करना है, आपका आंसर आ जाएगा। जैसे चार चालीस हो रहा था, मिनट कितना है? चालीस, तो चालीस में ढाई यानी पांच बटा दो से गुणा करो, दो से काटो हुआ बीस, बीस पचे सौ, तो इसका आंसर आ जाएगा हंड्रेड डिग्री। क्लियर हुआ? जल्दी बताओ, जल्दी से फटाफट कमेंट करके बताओ बेटा, क्लियर हुआ नहीं? जल्दी से फटाफट कमेंट करके बताओ बेटा, क्लियर हुआ या नहीं?
चलो बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न पे। ये रहा आपके सामने अगला प्रश्न और ये मैंने लगा दिया आपके सामने टाइमर। तो जल्दी से इसका आंसर दो। 75 75 आंसर आ रहा है। चलो देखो इधर टाइम क्या हो रहा है बेटा, तीन तीस, तीन तीस में, अच्छा पहले फार्मूले से लगा के देख लो भाई, ये रेशियो वाला काम कर रहा है नहीं कर रहा है, इसको भी तो क्रॉस चेक हमें करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा। आर की जगह क्या लिखे बेटा, तीन, तीन गुणे तीस, डिफरेंस मिनट की जगह क्या लिखें, तीस, तीस गुणे ग्यारह बटा के दो, दो से शहीद कर दो, कितना हो गया पंद्रह, ये हो गया नब्बे और ये डिफरेंस। अब देखो ग्यारह से गुणा करने का तरीका, जैसे पंद्रह है ना, ग्यारह से हमें गुणा करना है, ग्यारह से किसी में गुणा करना करो तो सबसे पहले लिखो पांच को, फिर इन दोनों को जोड़ो, पांच एक छह, ये अकेले बचा तो इसको ऐसे लिख दो एक सौ पैंसठ, कितना आ गया सेवेंटी फाइव डिग्री। फार्मूले से तो सिद्ध हो गया। अब इसमें देख लो रेशियो कितने का है, तीन एक कम तीन, तीन दहा में तीस, मतलब एक और दस का रेशियो है। और अभी आपको बताया जब एक दस का रेशियो मिलता है तो आपको मिनट में ढाई से गुणा करना है। मिनट कितना है तीस, तीस में ढाई से गुणा करना है तो कर दो पंद्रह और पंद्रह पचे पचहत्तर डिग्री, इसका आंसर आ गया पचहत्तर डिग्री। तो क्रॉस चेक भी हमने कर लिया और प्रकाश का, भदौरिया का, ललित का, तीन लोगों का आंसर आया। शाबाश, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो चलो इसका आंसर दो जल्दी से। वो घड़ी की सुइयों से जो बता रहा हूं बेटा, अगर वो समझ गए ना तो बहुत ही आसान हो जाएगा आपके लिए ये।
160 आंसर आ रहा है, सभी लोग 160 दे रहे हैं। चलो देखते हैं। देखो पहले तो फार्मूले से देख लो, आर की जगह क्या लिखना बेटा, दो, दो गुणे तीस डिफरेंस, मिनट की जगह क्या लिखना है चालीस, चालीस गुणे ग्यारह बटा के दो, दो से काटो कितना हो गया बीस, ये हो गया साठ और ये हो गया दो सौ बीस, तो दो सौ बीस और साठ का अंतर कितना होता है एक सौ साठ डिग्री। जवाब बिल्कुल सही है। अब देखो दो चालीस हो रहा है ना, देखो चालीस हो रहा है तो ये तो तय है, कंफर्म है कि मिनट वाली सुई जो है वो आठ पर होगी। तो हम क्या करते हैं, मिनट वाली सुई को बेटा एग्जैक्ट आठ पे कर देते हैं, क्योंकि घंटे वाली जो है को मान लेते हैं कि दो पे होगी नहीं, क्योंकि चालीस मिनट चली तो वो भी तो कुछ चलेगी, तो घंटे वाली को मान लेते हैं बेटा कि दो पर है। अच्छा अगर यह पोजीशन होती घड़ी के सुइयों की तो इनके बीच में कितने डिग्री का कोण बनता, आप खुद सोचो। और वैसे भी बेटा प्रत्येक नंबर के बीच में तीस डिग्री का डिफरेंस है, आठ और दो का अंतर कितना हो जाएगा छह, तो छह गुणे तीस कर दो एक सौ अस्सी डिग्री, तो ऐसे ही समझ में आ रहा है। देख लो तीस, तीस साठ, तीस नब्बे, एक सौ बीस, एक सौ पचास, एक सौ अस्सी, या फिर इतना करने की क्यों जरूरत है, धीरे धीरे जब से मैं क्वेश्चन कराता जाऊंगा आपको ओरली करना आ जाएगा। अब देखो घंटे वाली यहाँ रहेगी नहीं, आगे बढ़ेगी, कितना आगे बढ़ेगी, जितना मिनट है उसका आधा, तो चालीस का आधा कितना होता है बेटा बीस, तो एक सौ अस्सी में से बीस अगर घटा देते हैं हम तो एक सौ साठ डिग्री होगा। आप बिना फार्मूले के आपको ओरली कर सकते हो और देखो कितनी आसानी से बन भी रहा है। चल इसका आंसर दो जल्दी से, फटाफट इसका आंसर दो।
बी 72.5। चलो देखते हैं। वीरेंद्र जी का और आंसर आया 72.5, भदौरिया जी का तो पहले ही आ गया था, ललित का भी आया। चलो देख लेते हैं। देखो पहले तो बेटा अपने पास एक फार्मूला है ही, जो कि याद हो गया तो अच्छी बात है, और ना याद हो पाए तो और भी अच्छी बात है, क्योंकि इसकी जरूरत तो हमें पड़ने वाली है नहीं। वैसे भी पहले ही बताया था आपको। आर की जगह लिखो बेटा four, four into thirty, difference minute की जगह क्या लिखो thirty five, thirty five into eleven upon two, two से करो सेवनटीन पॉइंट फाइव, ये हो जाएगा वन ट्वेंटी। अब ये करने से क्या होगा, पहले करो पाँच, फिर क्या करो सात पाँच बारह, फिर देखो सात एक आठ एक नौ, एक को बचा है ऐसे कर दो, तो कितना हो गया एक सौ बानवे दशमलव पाँच, यानी कि सेवेंटी टू पॉइंट फाइव डिग्री, ये हो गया। अब देख लो, खराब हो जा रहा भाई, चलो उससे तो ठीक ही बना है। हम्म, अब देखो कितना हो रहा है, चार पैंतीस, हाँ चार पैंतीस हो रहा है। अब देखो अगर पैंतीस हो रहा है तो मिनट वाली सुई बेटा कंफर्म है कि सात पर होगी। तो मिनट वाली को हम क्या करते हैं, मिनट वाली को हम करते हैं एग्जैक्ट सात पे, तभी पैंतीस होगा। चूंकि चार बेस हमारा तो घंटे वाली को मान लेते हैं कि चार पर है। अगर यह पोजीशन होती तो देखो तीस, तीस, साठ, तीस, नब्बे, नब्बे डिग्री का कोण बनता है इनके बीच में, लेकिन घंटे वाली यहाँ रुकी तो रहेगी नहीं, नहीं रुकी रहेगी ना, कितना आगे आएगी, जितना मिनट है बेटा उसका आधा, पैंतीस का आधा साढ़े सत्रह, पैंतीस का आधा साढ़े सत्रह डिग्री जैसे आगे आएगी तो ये हो जाएगा सेवेंटी टू पॉइंट फाइव डिग्री। ये हमारा आंसर है। क्लियर हुआ दोनों तरीकों से?
चलो चलो शाबाश, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। देखो बेटा रेलवे में वैकेंसी अब तो सरकार ने कह भी दिया कि वो हर साल निकालेंगे और मतलब हर दूसरे महीने एक वैकेंसी निकलेगी ही निकलेगी, तो आप उस तरीके से ना तैयार रहो। और ये मेरा आपसे वादा है कि मैं आपको इतना, जो मेरा सब्जेक्ट है उसमें इतना पढ़ा दूंगा कि एग्जाम में उससे बाहर नहीं आएगा। अब रेगुलर क्लास करोगे तो आपको चीजें अच्छे से धीरे धीरे क्लियर होंगी। आ, मेरा मानना है कि minimum commitment and maximum effort result, समझ रहे हो ना? तो मैं इसी पे काम करूंगा, चलूंगा, बस आपको रेगुलर हमारे साथ जुड़ना रहेगा। चलो बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न पे। चलो इसका आंसर दो जल्दी से, जल्दी से इसका आंसर दो। बैड बॉय, बेटा आपका नाम बैड बॉय है, मम्मी पापा में मम्मी पापा ने तो नहीं रखा होगा, इतना तो हमें भरोसा है। ठीक है, देखते जाना, बता देंगे बेटा। अभी काफी पीछे जाइए, जब मैं कॉन्सेप्ट बता रहा था, जैसे क्लास खत्म हो जाती है, देखते रहिए, क्लास जब खत्म हो जाएगी तो एक बार शुरू में जाइएगा, स्टार्टिंग में जब मैंने इसका कॉन्सेप्ट बताया था वहां पर समझिएगा, फिर पूरा देखेगा, आपके अच्छे से क्लियर हो जाएगा। हालांकि चार पांच क्लासेज लूंगा मैं क्लॉक की, तो सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, परेशान होने की कोई जरूरत नहीं। चलो देखो अब समझते हैं, पहले तो फार्मूले, क्योंकि इससे आपका और कॉन्सेप्ट क्लियर होता जाएगा ना। देखो आर की जगह हमें क्या लिखना है बेटा, छह, छह गुणे तीस डिफरेंस, मिनट की जगह क्या लिखना है तीस, तो तीस गुणे ग्यारह बटा के दो, दो से डिवाइड करो क्या हो जाएगा पंद्रह, ये हो गया एक सौ अस्सी और ये डिफरेंस हो गया बेटा एक सौ पैंसठ, पंद्रह डिग्री। चलो अब आओ इस वाले तरीके पे जो आप लोग कह रहे थे समझने के लिए, बारह छह तीन नौ दस ग्यारह एक दो चार पांच सात आठ, ये हो गया। टाइम क्या हो रहा है? टाइम तो पहले देख लें, छह तीस। अच्छा सोचो अगर छह तीस हो रहा है तो ये तो तय है कि मिनट वाली सुई छह पर ही होगी, तभी तो तीस होता है। सात पे चली जाती है तो पैंतीस, आठ पे चली जाती है तो चालीस, नौ पे चली जाती है तो पैंतालीस। तो ये कंफर्म है कि मिनट वाली सुई बेटा वो छह पर ही होगी। मिनट वाली सुई जो है वो छह पर होगी। चूंकि छह हमारा बेस है तो हम घंटे वाली को मान लेते हैं कि वो भी छह पर है। घंटे वाली को मान लेते हैं, होगी नहीं एग्जैक्ट। साढ़े छह बजे क्या घंटे वाली सुई छह पे होती है? नहीं। अच्छा सोचो अगर यह पोजीशन होती तो इनके बीच में जीरो डिग्री का कोण बनता, कोण बनता। अच्छा मिनट वाली तो फिक्स है, अंतर क्या होगा? जो घंटे वाली आगे जाएगी, और घंटे वाली कितनी आगे जाएगी? मिनट जितना है उसका आधा। मिनट कितना है बेटा? तीस, तीस का आधा पंद्रह डिग्री, यानी कि यहां पर पंद्रह डिग्री का कोण बनेगा इन दोनों के बीच में। और एक चीज समझो, क्या हो रहा है समय? छह तीस, इनके बीच में जरा रेशियो निकालना कितना है? छह कम छह, छह पचे तीस। जब भी आपको घंटे और मिनट के बीच में इतने का रेशियो मिल जाए, एक पांच का रेशियो मिल जाए, तो आपको करना क्या है? आपको मिनट में एक बटा दो से गुणा कर देना है। मिनट में एक बटा दो से गुणा कर देना है। मिनट कितना है बेटा? तीस। तीस का एक बटा दो जरा करो, कितना हो जाएगा? पंद्रह डिग्री। वही आंसर आ गया, बरोबर। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। रेगुलर क्लास अटेंड करना, रीजनिंग इतनी आसान है, अब तक आप आ, सुनते रहे, कुछ लोगों को तो कई टॉपिक ऐसे लगते हैं जैसे लगता है कठिन है, लेकिन आपको सच में एहसास होगा, रियलाइज होगा कि रीजनिंग कितनी आसान है। क्लियर हुआ? चलो बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न में। और बेटा जानते हो, जब गुरु कोई ज्ञान देता है, शिक्षा देता है, तो उसके बदले में उसे आ, कुछ मिलता है जिसे गुरु दक्षिणा कहते हैं। और हमारी गुरु दक्षिणा जानते हो क्या है? हम्म जी वीरेंद्र जी, हम भी बेटा डेली आएंगे, हम भी अब डेली आएंगे। हमारे लिए गुरु दक्षिणा बेटा है आप लोगों के लाइक एंड शेयर। तो जल्दी से आ, दो मिनट का समय निकालिए, आप लोग सेशन को लाइक करिए, क्योंकि लाइक बेटा बहुत कम दिख रहे हैं, और मैक्सिमम लोगों के पास शेयर करिए। हमें गुरु दक्षिणा तो दे दो बेटा। अगर क्लास अच्छी लग रही हो तो आप लाइक करो, और उम्मीद करते हैं कि अभी लाइक्स के नंबर बढ़ेंगे और शायद लाइव वॉचिंग के भी नंबर बढ़ेंगे, ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़ेंगे, आप लोग शेयर करोगे तो। मैं भी कर दे रहा हूँ समय निकाल करके, और आप लोग भी समय निकाल करके जल्दी से शेयर कर दो। मैं भी कर रहा हूँ, आप भी करो।
चलो मैंने कर दिया, अब आपकी बारी है। अभी फिर से देखूंगा कितने लाइक बढ़े आप लोगों के द्वारा, क्योंकि लाइक तो अभी उसी पे रुके हुए हैं। चलो बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न पे। चलो इसका आंसर दो। ये मैंने टाइमर लगा दिया, चलो जल्दी से आंसर दो। Thank you so much बेटा, थैंक यू सो मच। आप सबने हमारा मान रखा, हम भी आपका मान रखेंगे और आपको जितना बेहतर हो सकता है कॉन्सेप्ट और क्वेश्चन सारे कराएंगे। आया किसी का आंसर? 70 डिग्री आंसर आ रहा है। चलो देखते हैं। देखो आर की जगह बेटा क्या लिखना है, पांच, पांच गुणे तीस डिफरेंस मिनट की जगह क्या लिखना है बेटा, चालीस, चालीस गुणे ग्यारह बटा के दो, दो से डिवाइड करो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी, ये हो जाएगा one fifty difference two twenty, seventy degree हो गया। बड़े प्यार से चलो आगे देखो, इसको भी समझ लो। यही तरीका है बेटा जिसे मैं आपको ओरली करना बताऊंगा, और वो समय आ रहा है अब धीरे धीरे कि जब मैं आपको ओरली करना बताऊं बिना कॉपी पेन उठाए। अभी कॉन्सेप्ट बिल्डअप कर रहा हूं क्योंकि कुछ नए बच्चे होंगे जो बिल्कुल पहली बार पढ़ रहे होंगे, कुछ तो पुराने बच्चे हैं जो मुझसे पढ़ चुके हैं, तो इसीलिए मैं ये कराता जा रहा हूं। समय क्या बेटा, पांच चालीस, पांच चालीस है ना, तो देखो चालीस है तो कंफर्म है कि मिनट वाली सुई आठ पर होगी, चालीस है तो मिनट वाली सुई बेटा कंफर्म आठ पे होगी। घंटे वाली को मान लेते हैं कि पांच पर है, होगी नहीं, मान लेते हैं कि पांच पर है।
अच्छा, अगर यह पोजीशन होती घड़ी की सुइयों के बीच में तो कितने डिग्री का कोण बनता? देखो तीस, तीस, साठ, तीस, नब्बे, नब्बे डिग्री का कोण बनता अगर यह पोजीशन होती तो। लेकिन घंटे वाली यहां तो रहेगी नहीं, वो तो आगे बढ़ेगी ना। कितना आगे बढ़ेगी? जितना मिनट है बेटा उसका आधा। आधा क्यों? क्योंकि एक मिनट में घंटे वाली सुई आधा डिग्री चलती है, तो यहाँ तो मिनट वाली 40 मिनट चली है, तो 40 का आधा 20। अब ये 20 डिग्री जब आगे आएगी तो इसी 90 में से ही तो 20 डिग्री कम होगा, तो 90 में से 20 डिग्री घटा दो, कितना हो गया? 70 डिग्री। आई होप कि आपको ये अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अब देखो, आपने वो तो प्रचार देखा होगा ना, पहले आता था प्रचार, ये है आम जिंदगी और अब मेंटोस जिंदगी। तो देखो अगर हम इसका रेशियो निकालें तो पांच एक कम पांच, पांच अठे चालीस, कितने का रेशियो है? एक आठ का। जब भी घड़ी की सुइयों के बीच एक आठ का रेशियो आएगा, जब भी घड़ी की सुइयों के बीच एक आठ का रेशियो आएगा तो आप करोगे क्या, आपको बस इतना करना है, आर इंटू मिनट डिफरेंस है बेटा इंटू टू। तो देखो जब भी एक आठ का रेशियो आएगा तो आवर और इसका डिफरेंस कितना है, 40 और 5 का डिफरेंस, 40 और 5 का डिफरेंस बेटा है 35, 35 में 2 से गुणा कर दो, देखो हो गया 70 डिग्री। बरोबर? जल्दी से फटाफट कमेंट करके बताओ बेटा, बरोबर? हाँ ललित और प्रकाश तुम सबसे नए हो, जल्दी बताओ, बरोबर क्लियर? मजा आ रहा है नहीं? एक बार ये भी बता दो बेटा, मजा आ रहा है नहीं? क्योंकि मजा आना चाहिए बेटा। जानते हो दुनिया में जो चीज आपको परेशान करती है, जिस चीज से आपको तकलीफ है, जो चीज आपको परेशान करती है, आप उससे मोहब्बत कर लो, वो बड़ी ही हसीन हो जाएगी। जो चीज आपको परेशान करती है आप उससे मोहब्बत कर लो, वो बड़ी हसीन हो जाएगी। कोई भी हो, आप उसको जगह जगह इंप्लीमेंट कर सकते हो, आपको जहां भी इंप्लीमेंट करना बेटा कर लो, लेकिन फलसफा यही है। आपने मुझसे भी, आज मुझसे भी रीजनिंग पढ़ा, पहले भी रीजनिंग पढ़ा होगा, चीज़ें वही होती हैं, बस तरीका बदल जाता है। वो कहते हैं ना, अंदाजे बयां ही कर देता है अलग हर बात को, दुनिया में कोई बात नहीं, बात नहीं। समझे? <laughs> चलो भाई, अब हम कह नहीं रहे, इसका मतलब ये नहीं कि सब्सक्राइब नहीं करोगे। जल्दी से सभी लोग जो नए हैं सब्सक्राइब कर दें।
जल्दी से आंसर दो इसका। 67.5 प्रकाश का, वीरेंद्र का, भदौरिया जी का, ललित का, कमल जी का। चलो देखते हैं। पांच बजकर पंद्रह, आर की जगह क्या लिखना है बेटा? पांच, पांच गुणे तीस, डिफरेंस मिनट की जगह पंद्रह, पंद्रह गुणे ग्यारह बटा के दो, दो से काटो कितना हो गया? सेवन पॉइंट फाइव, ये हो गया बेटा वन फिफ्टी। अब देखो पचहत्तर में करना है ना, तो पहले लिखो पांच, फिर सात पांच बारह को दो, फिर सात एक आठ, बयासी दशमलव पाँच, यानी कि आ जाएगा अस्सी मान लो रहता तो सत्तर हो जाता, तो सत्तर से तो कम होगा क्योंकि ढाई ज्यादा है, सत्तर से ढाई कम कर दो, यानी sixty seven point five degree, sixty seven point five degree. अच्छा अब यहां पर जो मैं बताने जा रहा हूं इससे आपकी बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। हाँ हाँ सबका आंसर है, शाबाश, बहुत बढ़िया। देखो कैसे पांच पंद्रह है समय ना, अब हम बहुत करीब आ गए हैं जब मैं आपको ओरली करना बताऊंगा इस प्रकार के क्वेश्चंस को। पांच पंद्रह, अच्छा पांच पंद्रह हो रहे हैं तो ये तो कंफर्म है कि मिनट वाली सुई तीन पर होगी, मिनट वाली सुई बेटा तीन पर होगी, ये मिनट है, लिख लेता हूं मैं अब। पांच पंद्रह, घंटे वाली को हम मान लेते हैं कि पांच पर है, घंटे वाली को मान लेते हैं कि पांच पर है। अच्छा अगर ऐसे होती तो इनके बीच में एंगल कितना बनता है? देखो तीस तीस साठ बनता। अच्छा इसके पहले वाले जितने भी क्वेश्चन थे उसमें घंटे वाली बेटा पहले हुआ करती थी तो हम माइनस करते थे, अब घंटे वाली आगे बढ़ेगी ना, इसका तो स्थान फिक्स है। देखो जब घंटे वाली पहले होगी तो माइनस करेंगे, अब घंटे वाली बाद में है मिनट वाली के तो प्लस करोगे, और कितना प्लस करोगे? जितना मिनट है उसका आधा, पंद्रह का आधा साढ़े सात, पंद्रह का आधा बेटा साढ़े सात, यानी कि सड़सठ दशमलव पांच डिग्री। क्लियर हुआ? जल्दी बताओ।
जल्दी बताओ क्लियर हुआ है नहीं? अब आगे देखो, पांच पंद्रह और इनका रेशियो निकालो, पांच एकम पांच, पांच तिया पंद्रह। जब भी आपको घड़ी की सुइयों के बीच में इसका रेशियो मिलेगा, एक और तीन का रेशियो मिलेगा, आपको करना क्या है, आपको मिनट में साढ़े चार से गुणा कर देना है हमेशा, आपका आंसर आ जाएगा। मिनट कितना है बेटा, पंद्रह, पंद्रह में साढ़े चार से गुणा करो, जब भी एक तीन का रेशियो मिलेगा, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, पंद्रह चौके साठ और सात सड़सठ, सड़सठ दशमलव पांच डिग्री। I hope कि आप सभी को ये अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। चलो बरोबर, जल्दी बताओ, जल्दी से एक बार कमेंट करके बताओ बेटा कि सर क्लियर हो रहा है, बहुत अच्छे से क्लियर हो रहा है, समझ आ रहा है, जल्दी से एक बार। आप कौन से सर हो? आ, मेरा नाम है मनदीप राय, मेरा नाम है मनदीप राय, मैं आप लोगों को रीजनिंग पढ़ाऊंगा। काफी देर से जुड़े लेकिन चलो कोई बात नहीं। अच्छा आपको फार्मूला अच्छा लगता है, चलो कोई बात नहीं बेटा, आपको जैसे मन वैसे करो। मैं तीन तीन तरीके बता रहा हूं, आपको जैसे चाहो वैसे करो, आपकी मर्जी है। मेरा बस उद्देश्य है आपको समझ आ जाए, आप एग्जाम में अच्छे से कर ले जाओ, आप जैसे करना चाहो वैसे करो। चलो, और जो आज नए हमारे साथ जुड़ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे एंड शेयर करेंगे, मजा आ रहा हो तो। चलो इसका आंसर दे दो जल्दी से, नहीं तो पाप लगेगा। सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को घंटी होती है ना, घंटी को दबा देना, जिससे आपको पता चल जाएगा हमारी क्लास कब होगी। और संभवतः आज चूंकि हमारी पहली क्लास थी तो हमने 12 बजे का क्लास लिया, शेड्यूल कराया था, लेकिन संभवतः हमारी क्लासेस डेली 10 बजे होगी, तो मेंटली रूप से तैयार रहना, 10 बजे कहीं जाना नहीं है। चलो इधर देखो, 8:32 हो रहा है। अब ओरली करना बताऊंगा बेटा, पिछले एक घंटे से पौने घंटे से हम आपको कॉन्सेप्ट बता रहे थे, अब बता, जैसा मैंने आपसे वादा किया था, अब मैं आपको ओरली करना सिखाऊंगा। देखो आठ, पहले तो फार्मूला, ये ललित को ना ये फार्मूला बड़ा पसंद आता है, लेकिन इसको पता नहीं इस बेवकूफ को कि बेटा फार्मूला बड़ी बेवफा चीज होती है, मौके पे धोखा दे जाती है, जब याद करना चाहो तो भूल जाती है। चलो आर की जगह लिखो बेटा 8, आठ गुणे तीस डिफरेंस, मिनट की जगह लिखो बेटा बत्तीस, बत्तीस गुणे ग्यारह बटा के दो, दो से डिवाइड करो कितना हुआ सोलह, ये हो गया दो सौ चालीस और ये हो जाएगा छः छः एक सात एक सौ छिहत्तर। तो देखो अब एक सौ छिहत्तर से हमें दो सौ चालीस तक जाना है, तरीका क्या होना चाहिए, छिहत्तर में क्या जोड़ो, एक सौ छिहत्तर में क्या जोड़ोगे कि दो सौ हो जाए चौबीस, चौबीस जोड़ोगे तो दो सौ हो जाएगा, लेकिन दो सौ के चालीस और आगे जाना है तो चौबीस इधर कम है चालीस इधर ज्यादा है, तो चौबीस और चालीस कितना होगा बेटा चौसठ डिग्री, चौसठ डिग्री होगा। अब देखो अब नहीं बनाते भाई, अब क्यों बनाओगे, हाँ इतना बार समझा चुका हूं, अब बनाने की जरूरत नहीं। देखो आठ बत्तीस हो रहा है, अच्छा सोचो जरा, आठ पर जब मिनट वाली सुई होती है तो हम कितना मिनट कहते हैं, अभी आपको शुरू समझा रहा हूं कि जैसे छह पे होता है तो तीस, सात पे होता है तो पैंतीस, आठ पे मिनट वाली सुई होती है तो हम चालीस कहते हैं। यानी कि यहाँ पे अगर मिनट वाली सुई रहती सुई रहती तो चालीस होता, और ये तो बत्तीस मिनट दिया ही है, तो ये चालीस मिनट और ये बत्तीस मिनट, इनका अंतर कितना हो जाएगा, आठ मिनट का होगा। और आपको जैसा कि मैंने यहां पर बताया था, देखो एक मिनट बराबर कितना बताया था बेटा, एक मिनट बराबर छह डिग्री, एक मिनट बराबर छह डिग्री, एक मिनट बराबर छह डिग्री, तो आठ मिनट बराबर एक आदमी के पास छह रुपए, तो आठ आदमी के पास अड़तालीस रुपए, छह से गुणा कर दो, अड़तालीस डिग्री होगा। आपको वहीं पर आपने देखा होगा कि घंटे वाली सुई एक मिनट में हाफ डिग्री चलती है। अच्छा अगर आठ बत्तीस हो रहा हो, आठ बत्तीस है ना, तो घंटे वाली सुई बेटा यहां होगी और मिनट वाली कुछ ऐसे होगी, आ, थोड़ा सा छह के आगे होगी, मिनट वाली थोड़ा ऐसे होगी। यानी कि देखो घंटे वाली आगे है ना, तो घंटे वाली जब आगे होती है तो हम क्या करते हैं, जोड़ते हैं। यही घंटे वाली अगर इसके पहले होती तो हम माइनस करते हैं, तो हम जोड़ेंगे और कितना जोड़ेंगे बेटा, जितना मिनट है उसका आधा, तो बत्तीस का आधा कितना होता है सोलह, अड़तालीस और सोलह कितना हो जाएगा, चौसठ डिग्री हो जाएगा। आप यह समझ जाओगे तो बिना कॉपी पेन उठाए एग्जाम में जैसे आएगा वैसे कर लोगे। और एक चीज समझो, आठ बत्तीस हो रहा है, इनके बीच में कितने का रेशियो है, आठ एक कम आठ, आठ चौके बत्तीस, इनके बीच में रेशियो है बेटा एक चार का। जब भी आपको एक और चार का रेशियो मिलेगा घड़ी की सुइयों के बीच में, तो आपको करना क्या है, मिनट इंटू टू, मतलब जो मिनट है उसमें दो से गुणा कर दो, आंसर आ जाएगा। मिनट कितना है बेटा बत्तीस, बत्तीस में दो से गुणा करो क्या हो जाएगा, चौसठ डिग्री। बरोबर, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, क्लियर हुआ या नहीं? जल्दी से फटाफट कमेंट करके बताओ बेटा क्लियर हुआ या नहीं।
चलो चलो इसका आंसर दो। गुड आफ्टरनून अनीशा जी। सौ डिग्री ललित का, अनीशा का और वीरेंद्र का, भदौरिया का, प्रकाश का, सबका सौ डिग्री आ रहा है। चलो देखते हैं, सात बजकर बीस मिनट पे। अब फार्मूले की जरूरत नहीं और ना घड़ी बनाने की जरूरत। सात बीस हो रहा है, सात पे मिनट वाली सुई होती है बेटा, तो हम क्या कहते हैं पैंतीस, ये बीस मिनट है। पैंतीस और बीस मिनट का डिफरेंस कितने का होता है, पंद्रह मिनट का। एक मिनट बराबर छह डिग्री, तो पंद्रह मिनट बराबर नब्बे डिग्री हो गया। अब सात बीस है तो देखो सात अगर बीस है तो घंटे वाली सात पे होगी, मिनट वाली चार पे होगी ना, यानी घंटे वाली आगे है। आगे है तो बेटा जोड़ोगे, कितना जोड़ोगे, बीस का आधा यानी कि दस, सौ डिग्री। अब ईमानदारी से एक बार जरा बताना बेटा, जो जिससे प्यार करता है उसकी कसम खा के बताना, कितने ऐसे लोग हैं जिनको ओरली करना समझ आएगा कि अब आएगा तो हम ओरली करेंगे बिना कॉपी पेन उठाए, जल्दी से बता दो। जी जी आपसे डेली क्लासेज होगी। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून, जल्दी बताओ, मैं आपके कमेंट ही देख रहा हूं, जल्दी बताओ। प्रकाश कह रहे हैं हाँ मुझे आ गया, ललित कह रहे हैं आ गया, जल्दी से लिखो। वीरेंद्र जी करें ओरली इज बेस्ट. चलो गुड आफ्टरनून हरदयाल जी। चलो अरे शाबाश। चलो तो बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न पे। अब उससे ओरली करना बेटा। चलो भाई आपको क्या हो गया, चलो आदित्य आप चलो जल्दी जल्दी जल्दी, अपन को जल्दी माँगता है, जल्दी माँगता है। अभी बताया बेटा, रेशियो वाले से कर सकते हो, रेशियो वाले से कर सकते हो। चलो देखो इधर नौ पैंतालीस हो रहा है, रेशियो निकालिए, one is to five, one is to five है। जब भी बेटा वन इज टू फाइव का आएगा तो आप मिनट में क्या करोगे, एक बटा दो से गुणा करोगे, तो 45 का हाफ कर दो, कितना आ जाएगा, 22.5 डिग्री, 22.5 डिग्री, बरोबर? जल्दी बताओ बरोबर। चलो नहीं शाबाश। अब बेटा जो है ना, अब सेकंड टाइप वाले क्वेश्चंस की शुरुआत होगी, अब सेकंड टाइप वाले क्वेश्चंस की शुरुआत होगी। तो सेकंड टाइप वाले को हम सेकंड दिन के दूसरे दिन के लिए रखते हैं, आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। अब रेगुलर हमारी क्लासेज होंगी, क्लॉक को हम और आगे पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे, शानदार तरीके से पढ़ेंगे। तो जल्दी से बताओ आज की क्लास कैसी लगी, जल्दी से फटाफट कमेंट करके बताओ बेटा आज की क्लास कैसी लगी, जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो आज की क्लास कैसी लगी। तो हम अपनी क्लास को यहीं पर विराम देते हैं। अब रेगुलर बेटा फॉलो करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और वो घंटी जो है ना उसको जरूर दबा देना, जिससे आपको पता चले कि हमारी क्लास कब होगी। और शानदार तरीके से पढ़ेंगे। आपकी जो भी समस्या होगी, जो भी डाउट होंगे, आप वो मुझे भेज भी सकते हैं। और देखो जो टॉपिक मैं पढ़ा रहा हूं उस टॉपिक से जुड़े क्वेश्चन आप कहीं से भी खोज कर लाओगे बेटा, मैं आपको बताऊंगा। हो सकता है कि कभी-कभी मुझे भी नहीं, मैं बार-बार अपने जो मेरे पुराने स्टूडेंट हैं जानते हैं कि मैं सवालों के जवाब जरूर देता हूं। हो सकता है कई बार मुझे भी नहीं आता बेटा, क्योंकि सारी चीजें तो हर किसी को आती नहीं, सारी चीजें केवल दो ही लोगों को आती हैं, एक भगवान को, दूसरे रजनीकांत को। तो ना मैं भगवान हूं ना मैं रजनीकांत हूं। बाकी कोशिश करूंगा कि बता दूं, आप क्वेश्चन खोज के लाइएगा जो मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूं। आ, टाइम शायद 10 बजे रहे, आप फॉलो करेंगे वो पता चल जाएगा, अभी डिस्कस होगा क्लास के बाद, इसलिए मैं थोड़ा सा जल्दी छोड़ रहा हूं, नहीं तो सोचा था 2-3 घंटे पढ़ाने के लिए, लेकिन मैराथन भी आप लोगों के लेता रहूंगा जैसे एग्जाम करीब आएंगे। तो बस आज के लिए इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, लव यू ऑल बेटा, अपना ख्याल रखिएगा, बाय बाय।